हाँ जी आगे जोमेट्रिक मीन पर बात कर लेते हैं जैसे माल लीजे इसमें X और F दोनों दे रखा है तो अपने पास में जो फर्मूलिया वह यह है X1 गी बार F1, X2 गी बार F2 तो अगर इसके साब से देखा है तो अमारे लिए जोमेट्रिक मीन जो होगा न वो होगा 2 तो बार 4, multiplied 4 तो बार 3, multiplied 8 तो बार 2, multiplied 16 तो बार 1, सही है कि whole power में 1 बाई N, 1 बाई N में N क्या चीज़ थी, summation FI, summation FI माने आपन इससे को जोड़ने, 4, 3, 2, 1 को मतलब 10, तो यहां पर 1 बाई 10, अब आप इसवे देखेगा, यह लिख रखा है 2 तो बार 4, यह 2 तो ब बार 2, इसका मतलब यह लिखाओ है, 2 तो बार 2 की पावर 3, यह लिखाओ है 2 तो बार 3 की पावर 2, multiplied by 2 तो बार 4 की पावर 1, की पावर 1 बाई 10, वो चल रहा है अलग, इसको अगर आप देखेंगे, यह बन गया, 2 तो बार 4, इंटू तो बार 6, इंटू मिन तो बार 6, अगर बार 2 मने 4, यह आंसर होगे, जोमेटरिक मीन, रहट है, तो इसको जोमेटरिक मीन इस उगल टू 4, अच्छा, अब जोमेटरिक मीन के बाद में अगला है, हार्मोनी मीन, हार्मोनी मीन के अंदर, अगर बाई देवे, फ्रिक्वेंसी नहीं दे रहे कि, सिंपल डिट है तो फर्मुल लगेगा N अपान में इतना, यह दोगो न जैसे महल लिजे, A और B का हर्मोनी मीन अगर वह पूछे, A कोमा B का हर्मोनी मीन होता है, 2 अपान 1 अपान A, प्लस 1 अपान B, अच्छा, महलओ अगर ABC हो जाए, तो हर्मोनी मीन होता है, 3 अपान 1 बाई A, प्लस 1 बा अगर माली जे इंडिविजल डेटा नहीं देखरके आपको डेटा दे रखा है ठीक है गुरूप डेटा तब आप यूज करेंगे फार्मूले यह वाला मतलब n upon f1 upon x1 f2 upon x2 plus f3 upon x3 है न डेटर डेश fn upon xn और फिर am gm hm की बीच में एक रिलेक्शन तो यह होते ही है am is greater than gm is greater than hm और तीसरा होता है दूसरा होता है कि यह सब किसमे होते हैं gp में ठीक है करने का मतलब g square is equal to a h यह भी एक relation है ठीक है next अगले point पर आते है अगला है median median का मतलब है the middle class of the most central values अगर बाइद हम लोग चीजों को ascending यह descending order में लगाते हैं तो जो सबसे बीच में जो data आ रहा of the variate in the set of observations when observations are arranged in either ascending or the descending order of their magnitudes it divides the arranged series into two parts obviously कि दर वाले पड़े हैं इदर वाले चोटे हैं बीच में यह है अचा median of the individual series अगर बाइद वे simple and odd दे रखाया है मने एक odd observation दे रखें और number of observation दे रखें तो एन प्लस 1 बाइट 2 तो अथ जो भी observation होगी वो median होगी even उने पर दोनों का sum by 2 मने n by 2 प्लस n प्लस n by 2th observation प्लस में 10 बाइट 2 प्लस 1th observation divided by 2 है ना अगला median of the discrete frequency distribution दिखें सब में न निकालना हो तो सबसबले cumulative frequency निकाली है और cumulative frequency n बन जाएगी जो कि n by 2 दे देगा ठीक है ना फिर उसके बाद में n by 2 से just बड़े वाला ठीक है n by 2 से just बड़े वाला CF देखो और ठीक है इसके बाद में questions के उपर आते हैं फिर बताते हैं उसको समझाता हूं जारा question के अंदर कैसे question को solve करना है ठीक है फटा फटा साइक question करते हैं अले लिख लिए यहां तक हम वही लिख लिख लिए यहां तक आगे लिखे हो find the median of the mid distributed frequency distribution अगर अपने को यह देख रहा है ना सबसे पहले तो इसका x i तो बराबर है अब अगर दिखा था है तो इसका x i के अंदर सबसे का ना मुगा cf cf का मतला यहां पर 8 पे 8 अब 8 प्लस 10 मिलकर के ठर होगे तो आप 18 यहां लिख दोगे 18 प्लस 11 18 प्लस 11 मिलकर के हो जाएगा 29 29 और 16 मिलकर के हो जाएगा 45 फिर 20 मिलकर के हो जाएगा 65 फिर 25 और मिलकर हो जाएगा 80 अगला मिलके 95 उसके बाद में it is 104 और इसक इसका उन्तला समेशन FI इसकाड़ कितना आगया 110 आगया वैसे तो यह जो आपका cumulative frequency बनी इससे आपका N इसकाड़ आगया 110 तो इसका उन्तला आपको निकालना चाहिए सबसे बहुत है N by 2 का मतलब होता है इसका N by 2 इसकाड़ 65 55 इसका N by 2 इसकाड़ कितना क्या 55 अब 55 या तो 55 मिले अगर 55 नहीं मिलता तो उसे जस्ट बड़े वाली cf डूंडनी है तो 55 से जस्ट बड़ी cf कौन सी 65 तो यह 65 वाला जो class हुआ यह model class क्लाएगा और इसके में जो एक साई की value होगी वह आपकी median के लाएगी तो अगर कोई कुछ है median कितना है तो median is गड़ 5 सही है तो cf या cf से जस्ट बड़ी वाली ठीक है अगली बात है next हाँ जी साम median तो group data और तो continuous series अब group data माने अगर frequency में दे रखा तो क्या करना है formula लगता है l plus n by 2 minus f upon f into h l plus ठीक है न कितना n by 2 minus f ठीक है upon small f into h यहाँ पे l के चीज़े lower limit है lower limit of the class h के ज़े width of the class n by 2 तो अब यह निकालना सीख यह है अच्छा capital f की बात करी तो m by 2 के समने की cf है वो f है और उससे जस अगली जो नीचे जो frequency होगी that will be f इसका मतलब समझाता हूं उपको जरह ठीक है अब यह कैसे median निकालते है इसमें इस fund day में कैसे median निकालते है मालो जैसे यह दे दिया इसने अब अगर यह दे दिया तो सबसे पहले आप पैरलली एक cf और निकाल दो ठीक है न अक्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल लेते है यहां जागी 5 यहां जागी 9 यहां जागी 70 और यह 17 और 7 24 ठीक है न तो आपका summation fi बोले तो capital N is गड़ आ गया 24 ठीक है इसका मतलब आपको 24 by 2 सोचना है 24 by 2 बोले तो 12 अब 12 यह 12 से बोले तो 17 तो 17 जो हो गया यह तो median class हो गया अपने लिए और इस median class में जो सबसे lower है that is L ठीक है तो L इस जुकरड़ कितना हो गया L इस जुकरड़ हो गया 20 अब H, H मने 20 और 30 के बीच का gap, class के बीच का gap ठीक है न, that is 10 सही है अब अब आपको आपको समें यह आ गया अच्छ ठीक है और small f इसकी खुद की frequency that is 8 ठीक है अब ज़रा दुबारा से देखेगा capital F the cumulative frequency of the class preceding to the median class, median class है just पहले वाली की cf और small f क्या चीज़ है, frequency of the median class है न, इसका मतलब क्या, frequency of the median class इसका मतलब यह रही है, देखिए यह median class है, median class की जो frequency है, वो at 8 है, that is small f, यह small f बन गया औ उसे just पहले वाली जो थी उसकी cf के लएगी, है न, capital F, आप formula क्या था, formula था capital M is equal to, n by 2 minus capital F, ठीक है न, divided by small f, into L plus H, sorry, L plus A into H, से न बही, अब अगर L की बात करीए तो L is 20, plus n by 2 की value थी 12, minus capital F की value 9, upon 8 into में, इसका जो H है, that is 10, सही भई, तो कोल मिलांगर क्या कर देखा था, तो it is 3 by 10, यह 3 divided by 8, 8 के साब से देखा था, तो it is 5, ठीक है, it is 4, तो 3 by 4, माने 0.75, ठीक है, तो it is 20, plus, it is 15 by 4, सही भई, 15 by 4, 15 by 4, का मतलब हो गया, लगबग 3.8 के करी, तो it is 23.85 के करीब आगया, almost answer, ठीक है, यह इसकी median निकल गई, ठीक है, अब चलते हैं, आगे, next point here, next, mode, mode क्या चीज़ है, mode जिसकी frequency सबस्यद है, है ना, और जिस, अब इसमें क्या है ना, frequency को, अगर आपने देखा जिसकी mode सबस्यद है, जैसे, इसके अंदर frequency देखी जाए, सबस्यदा frequency 6 है, तो यह जो class है ना, यह model class कलाएगी, यह class जो कलाएगी, क्या कलाएगी, model class है ना, और इसका जो mode होगा, that will be 5, है ना, frequency सबस्यदा जिसकी वो mode है, ठीक है, mode is the value of the series, which occurs most frequently, जो सबस्यदा आता है, that is mode, है ना, in the frequency distribution mode is the variate, which has the maximum frequency, जिसकी सबस्यदा frequency हो, सही है, अगले point पर आते हैं, next, अब यह एक competition of the mode, mode of the individual series, ठीक है, जिसका जब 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 आबार, जिसकी maximum repetition होगा, वो mode है, mode for the group data जो हमारे काम का है, उसके लिए वापिस हमारे पास में एक formula होगा, ठीक है ना, यह रहा वो formula, L प्लस, FM माइनस, FM माइनस वन, FM क्या जिदे है, model glass की frequency, FM माइनस वन, उससे पहले वाले की, FM माइनस, FM प्लस वन, उसके अगले वाले की, H और L, आज भी वह यह lower limit, ठीक है, उससे पहले वाला, आइए, साब, इसके बर बाद करते हैं, इसमें सबसे दो frequency किसकी 8, इसकी, यह model class होगी मेरे लिए, ठीक है ना, तो यह जो है, इसकी frequency म FM माइनस वन, इसके जस्ट बाद वाले की frequency होगी, FM प्लस वन, ठीक है ना, इसका जो lower, FM का जो lower value, that is L, इसका जो H होगा, वो इन दोनां की बीच का gap, दस, आप मेरे को फार्मूला याद होना अच्छी है, अगर किसीने mode पूछा, तो mode is equal to L, plus bracket में कितना, FM माइनस, FM माइनस 1, upon में twice of FM, minus FM minus 1, minus में F of M plus 1, multiplied by H, यही था फार्मूला, मैंने तो यह देखा था, है ना, यही देखा था, सही देखा, सही है, अब अब अधाने question के पर, L की जगे पर मेरे को कितना लिखना ची 20, मैं लिख दे 20, FM की जगे मेरे को लिखना ची 8, minus में FM minus 1 बोले तो 4, upon में 2 FM बोले तो 16, minus में FM minus 1 बोले तो 4, minus में 7, multiplied by H बोले तो 10, अब आप इसको multiply करके solve कर लेंगे, आपके लिख मोड आ जाएगा, ठीक है, हाँ जी, चले हैं के लिख पर, next, अगर copy होगे तो, अटा रहे हैं, ठीक है, तो mode और media निकालना तो बहुत ही आसान है, इसके बाद आग दूर तक चला गया, कोई भी data अपने center से कितनी ज़दा dispersed हुआ है, कितना ज़दा दूर तक चला गया, ठीक हैं, dispersion is the statistical distribution of the measures of the deviation of its value above, about the average value, the measures of the dispersion commonly used, जो सबस्यादा यूज होते हैं, उनमें से एक range है, quartile deviation मैं नहीं बता है, तो पहली outside है, range भी outside है, सिरफ mean deviation, standard deviation हमारे mean deviation क्या चीज़ है, mean deviation बहुत गहराई से समझने वाली चीज़ है, mean deviation is defined as the arithmetic mean of the absolute deviation of its value taken about any central value, इसका मतलब क्या है, जैसे central values हो है, वो mean है, उससे हर data का कितना deviation हुआ, वो XI-A ही बता देगा, कितना deviation हो, घटा के बता दो, कितना deviate हो गया, उसका mod लेना मतलब उसकी absolute value लेना, और absolute value लेने के बाद में उसका arithmetic mean दुबारा निकाल देना, ठीक है, that is mean deviation, तो mean deviation के तो basic formula वो ही है रहा, अच्छा, यही चीज़, ठीक है, यह, इसके बदें, FI के लिए यह वाला formula है, तो हमारे पास में ध्यान रख लेना, mean deviation के मारे पास में दो formula होगे, पहला formula हो, 1 by N, summation के हाँ, अब question आता है, formula यह याद हो नहींची बस इसमें, लपक के, क्यों क्योंगी यह chapter, मैंने बेले ही बुला, 45 minutes से लेकर के और, जदा-जदा 1,5 गंटे का chapter है, ठीक है, यह तो हमारी side से 1,5 गंटे का, अगर आपने इस पे 2 गंटे, 3 गंटे और मैने गड़ लिए, 100% इस बारा नंबर के questions तो हर साल आते हैं, 16 भी हो दाते हैं कभी कबार, तो बारा नंबर के questions अगर भाई दिवा आप अगर एक दिन की study से निकाल लेते हैं, तो मेरे दांद कहले हैं, इससे सब वेलकमिंग कोई step होई नहीं सकता, ठीक है, अच्छा, find the mean division of the median, from the median, अच्छा, 37 भी दो बार है, तो आप भी दो बार ही लिखोगे, फिर कौन आया, फिर है 49, फिर आया 50, फिर आयगा 53, फिर आयगा 59, फिर आयगा 50, ओ सरी, पहले 58 आया, फिर आया 59, और फिर आया 60, सही है, तो दीखें, जाब 4 इदर है, और 4 इदर है, इसका उदर यह 40 जो है, यह median बन अब यह आपका median हो गया, अब आपको mean deviation निकाला है from the median, तो यह आपके लिए A बन गया, सही है, average value अब नहीं यह ले ली, अब आप हर किसी से central value से इसकी दूरी निकालो, तो 45 से 50 की दूरी 5, प्लस 47 की 50 से distance 3, इस से distance 3, इस से distance 1, पचास की पचास से कुछ से दूरी 0, इस से इसकी distance 3, इसकी distance 8, उसकी distance 9, इसकी distance 10, आपने देखा को और से मैंने distance बोला, ताक ही कहें मैं absolute low ही नहीं, मेरा सीधे सीधे automatically positive है, अब जब यह सब आ गया, तो यह divide by, कितने number हैं वो गिल लो, that is 9, तो that is your, that is your mean deviation, आपका answer आजाएगा, सही है, तो main deviation यह है इसा, सबसे बहले चाहिए था है, हाँ, अगला, mean deviation of a discrete frequency distribution, यह दो होई गया, यह ना, बताया था भी, F1 के ले करके, अच्छा, variance and the standard deviation, दूसरी काम की चीज़, actually mean division के बता हमने को standard deviation बढ़ना दा लिए नहीं, variance करके एक और point है, जो ज़्यादा है मैंतर पूर्ण है, उसके बर बात करते हैं, variance क्या है, variance of the variate x is the arithmetic mean, arithmetic mean of the square, arithmetic mean of the square माने square है नीचे इन है, ठीक है, of all division, arithmetic mean है तो summation भी होगा, अच्छा, of all division of x, x माने x i, from arithmetic mean of all observation, arithmetic mean बोले जाए x बार, बस हो गया, खतम हो गया, खतम खतम खतम, ठीक है, x i, minus x bar k square का arithmetic mean, ठीक है, और ये आपके लिए क्या बना, variance, ये जो बन जाएगा, तो जब आप इसे खोलेंगे न, तो you will find a very interesting fact, that x i का square divided by n, minus में summation x i by n का whole square बन जाएगा, ये बहुत काम की चीज़ है, जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, ये variance है, अब ये variance को ही sigma square कहते हैं, और exactly वही आया, ठीक है, x i minus x bar का square divided by n, क्योंकि इसकी definition ये कह रही थी, ये जोरो मुझे याद था, x i का square by n minus x i minus n का whole square, जोगी ये इसी से आता है, ठीक है न, अच्छा का whole square divided by capital n, minus में summation of, ठीक है, f i x i by n का whole square, ठीक है, इसे कुछ लोग x bar bhi कहते हैं, ठीक है, दूसरी काम भी चीज़ है, मतलब बहुत काम के दो formula है, ठीक है, variance को ले करके, हम variance क्यों निकालते हैं, क्योंकि जब variance आता है, तो standard deviation is equal to unroot में variance of x होता है, तो variance of x is nothing but the unroot of variance of x, सही ह ठीक है, अब आगे चलते हैं, यह आप चाहिए तो copy करना है, तो आप copy कर लें, ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं, next, चलिए, अब अगले point पर चलते हैं, बात करते हैं, ठीक है, variance is in the standard deviation of this, अच्छा, अब इसके questions पे भी दालते हैं, इसके questions में बात करीए, तो variance निकालना है साथ, ठीक है, standard deviation, तो सुलसे विले mean निकलना पड़ते हैं, अगर मैं mean निकलता हूँ, तो summation x i by n का whole square, summation x i का square, divided by, यह standard variance निक है, standard deviation नहीं है, एक्च्छल में question कुछ और होगा, ठीक है, एक मिन्ट चेक कर लेते हैं, यह question में change है, यह actual mean deviation from median है, mean deviation from median, तो फिर यह वह यह वाला पुराणा वाला question होगा, जैसे भी अपने 50 वाला question का, पहले median निकलो, फिर उससे mean deviation निकलो, x i minus x bar का, mod का summation, divided by n, तो यह तो असान question है, कोई मतलम नहीं है, repeat question है, बस data बदल गए, अगला, find variance of the first and natural number, अगर आपको यहाँ दो, तो variance of x का formula होता है, summation में x i का square divided by n, minus में summation x i by n का whole square, अच्छा, अब x i क्या चीज़ है, यहाँ पर हमारे लिए x i क्या चीज़ है, x i is equal to 1, 2, 3, 4 से लेकर के n तक, से एक से लेकर के n तक first and natural number है, तो जब आप summation x i का square करेंगे, तो summation x i का square का मतलब हो जाएगा, 1 का square प्लस 2 का square से लेकर n का square का sum, तो जैसे आप इसका इसे आप करोगे, तो it will become n into n plus 1 into 2n plus 1 divided by 3n, minus, summation x i by n की जब करोगे बाद, तो यह whole square को तो करते दों बाहर, summation x i माने इन सब का sum n into n plus 1 by 2n, यह हो जाएगा, यह दोना आटा दो, इदर से आप यह दोना आटा दो, finally अगर आपको दिख रहा हो, तो n plus 1 common आजाएगा, n plus 1 common आते ही अंदर ही अंदर बचेगा, 2n plus 1 by 3, minus में यहां से बचेगा, n plus 1 by 2, सही है, थोड़ा और solve कर लो, it is n plus 1 बाहर है है, अंदर ही अंदर LCM आजाएगा 6, 6 होते ही, it is 4n plus 2, minus में 3 and minus का 3, ठीक है, it is n plus 1 multiplied with, it is n minus 1 divided by 6, सही है, n minus 1 divided, it is nothing but n square minus 1 by 6, यह answer हो गया, ठीक है, यह यहां कुछ हमने चमतकार कर दिया, it is 6, 6 है न होते ही, यहां पे 6 हो जाएगा, और इसके 6 होते है, LCM तो 6 हो जाएगा, लेकिन यहां पे हो जाएगा, 6 लगने की वज़े से, थोड़ा change हो जाएगा, यहां कितना हो जाएगा, यहां LCM में आजाएगा, n plus 1 multiplied with, LCM will be 6, और LCM के 6 होते ही, उपर उदर तो लग जाएगा 2n plus 1 h, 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 minus में, इदर 3 से multiply हो जाएगा, 3n minus 3, ठीक है, तो it is n plus 1 multiplied with minus n minus 2 divided by 6, यह answer हो जाएगा, ठीक है, finally, common लेने के दरण हमने n plus 1 को ले लिए दर 2n plus 1 by 6, 6 ही LCM, मुझे क्या, ठीक है, सही, ठीक है, इसमें यहां यह गलती हो जाएगा, अपने divide by 4 है, LCM में, square भी तो होगा, और 6 और 4 का LCM will be 12, change तो एक बार अगर गलत हो जाएगा, चीज तो गलत हो ही जाती है, finally, it is nothing but n plus 1, LCM is 12, 12 LCM अधे 2 लगती 4n plus 2, minus 4 से क्या, 3 times 3n minus 3, that is n square minus 1 divided by 12, ठीक है, अब सही है, अब को पी कर लाएगा, ठीक है,